बिस्मिल्लार्माले रर्रहीम, अस्लामलेकुम रह्मतुल्लाहिव बरकातु। वेलकम टू ओफिस.com.bk आज हम क्लास 10 बालोजी का चेप्टर नमबर 11 का टॉपिक डिसॉर्डर्स ओफ किट्नी डिसकस करेंगे ठीके डिसॉर्डर्स ओफ किट्नी डिसॉर्डर्स क्या होती हैं डिसॉर्डर्स जो है वो यह वर्ड डिसीज जिसे हम कहते हैं बिमारियां जिसे हम कहते हैं ठीके डिसॉर्डर्स ठीके बिमारियों को कहते हैं और किट्नी किट्नी जो है वो हमारी बोडिका क्या है एक स्पेशलाइस्ट ओर्गन है क्या है PP का काम करना ठीक है PP ७ध को फिल्टर। करना जिक हो गया इसी तरह सब्प्राइन को क्या एक दिस घ्र कर दाए का धिया क्ईिकowski कड्नी की डिजीजी क्ड्नी की डिजीजीजी डिज्टी फो सकती है Tôi हो सकती है ठीक है, there are many different kidney disorders, ठीक है, kidney के disorder जो है, वो मुख्लिप तरह की बिमारियां हो सकते हैं, लोग, मुख्लिप बिमारियों का शिकार हो सकते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले जो हम discuss करेंगे kidney disorder, वो है kidney stone, ठीक है, वो है kidney stone, ठीक हो गया, जिसे गुर्दे की पत्थरी भी कहा जाता है, ठीक है, जिसे कया कहा जाता है, ठीक है, हओ हम पढ़ता है कि kidney stone जो होता क्या है, कैसे यह बिमारी होती है, और इसका विलाव जो किस तरह किया जाता है, ठीक है? जब urine जो है वो बहुत जादा concentrated हालत में हो जाता है मतलब कि जब urine जो है वो बहुत जादा गाड़ा हो जाता है तो इसमें बहुत सारे जो है वो salts जो salts वगारा के जो है वो crystals बन जाते हैं ठीक है Ammonium Phosphate, Uric Acid बगारा की जो है, वो क्रिस्टल्स बन जाती हैं। किस की बन जाती है? Salt की। ठीके। किस में बन जाती है? Urine में बन जाती हैं, जब urine जो है, बहुत जादा concentrated हालत में होगा, ठीके। बेदा हो जाएक जब एक उर्हा करका कि के जो है वो बड़े क्रिस्ट्ल जो जःस्टेज़ मन जाती है तो यूरिन में से नहीं हो सकनी ठीए और एक सॉलिड बाटेरियल की शकलमें जब जैनल होना शुरू हो जाती है जिसे क्या कहते हैं kidney stone जिसे क्या कहते है kidney stone जी के एक दफा फिरा में से repeat कर लेते हैं जब urine बहुत ज्यादा concentrate हो जाता है concentrated हालत में हो जाता है गाड़ा हो जाता है तो उसमें बहुत सारी जो salts होते हैं मसले calcium oxalate calcium ammonia phosphate uric acid बगारा जो हैं वो crystal की form में बन जाते हैं ठीक है और यह जो जब यह crystal बड़े बन जाते हैं तो यह urine मेंसे नहीं pass out हो सकते हैं नहीं गुजर सकते हैं ठीक है और यह solid material की शकल में जमा होना शुरू हो जाते हैं ठीक है जिसे हम क्या कहते है kidney stone गुर्दे की पथरी जिसे के बोलते हैं ठीक है stone बनने का अगाज जो है वह किसमें होता है kidney में होता है और दूसरी अगर देखा जाए दूसरी stones वह युरीटर और ब्लैडर तक भी जो है जा सकती है ठीक है इसमें से चंद जो है स्टों वो युरितर में भी जा शकते हैं और त्रोमें जा सकते हैं और त्रक्राजन इस गिद्या और सलने को यह थिए क्रहलों को दखते हैं कि ऊस अध्य और तो कितने खरते हैं मेजर काज क्या है किदनी होने के सबसे पहले टाइड कैसे सबसे पहले क्या है एंट इसको अगे और जो डढक्त होती है ठीक हो गया और लेस इंटेक ओफ वाटर पानी की कमी हो सकती है ठीक है अलकोहल का इसमाल हो सकता है अलकोहल कंजप्शन हो सकती है ठीक हो गया अच्छा जो किन्नी स्टोन्स की मेजर काजिज है एक तो एज हो सकती है डाइट हो सकती है ठीक है और यूरिनरी जो होती है डक्ट वो यह कह halal है जो चिट्नी ऑपुठी होती है किड्नी या बटॉमिल को उसमें बहुत Matthew के नीची साह कॉसे में यह चॉथा हिस्ञा स्वीन रहता है थीचरी जैं तो सिंट्रम ऐसके देखे जाएं तो क्या है subtom कि नस्तून के बहुत ज्यादा स्वियर को युद्न के नीचे भी हो सकती है दूसरा जो है वह वामटिंग हो सकती है और फ्रीक्वेंट ईुरीनिशन हो सकती है यॉरिन का बार बार आना ठीक है ये वह सकते हैं null smiling urine ब्लॉड ऑब जो उरिन उसमें थे इसम है वह वह जो है वह स्मेल भी आ सकती है और जब यॉरिन आएगा तो उसमें बलड और पस जो है वो प्रेसंट होंगे ठीक है यह सारी जो है वो सिम्टम्स किसी है किड्नी स्टोन की ठीक है क्या है एक तो स्वीर पैन बहुत ज्यादा खताना खतक जो है वो पेन हो सकती है किसमें हो सकती है किड्नी में हो सकती है और अब्डोमन के नीचे वाले हि जो है वह बहुत ज्यादा ऐगी या उसमें बलड भी आएगा और पस भी उसमें जो है वो मजूद होगी ठीक है और ज्यादा पानी पीने से ज्यादा वाटर के समाल से तक्रीबन जो है वह 90% तक जो है वह इसे ट्रॉन यूरियनरी सिस्टम से गूजर सकती है ठीक है और करने वहां से बिपारिय में और को नियुआ जाता यह इस तरह बॉस तरह यह वो किडनी में इस ट्रॉम को निखालने का एक तरीकी एक और कौल press और जिसे लिज्डिय वोलते । इस डिया जाते गारे बॉलते हैं दो जिसके जरी को एक निया तरीका जिसके जरी किड्नी को जो है किड्नी में से स्टॉन को रिमूव किया जाता है ठीक है इस मेथड में जो है क्या किया जाता है इस मेथड में यूरिनरी इस सिस्टम में मुझूद जो स्टॉन होती है उन पर बाहर से नॉन एलेक्रिकल शॉक वे buvo थाइब कहा चाहिक让 इसको तोड़ देंगी और जो स्टोन होती है वो बरिग जरौ में वह से सब्सक्राइब करेंगे जब खर्रेंगे सेंट लाइक इंट निकल जाएंगे यूरन के जरीय बाइर जो हो गया किड्नी स्टों के बारे में अब हम दूसरी इस की डिजीजी की पढ़ते हैं वह है किड्नी फेलियर किड़नी फेलियर किड़नी का बेकार हो जाना किड़नी का फेल हो जाना किड़नी का बेकार हो जाना ठीक है अब हम यह देखते हैं कि इस बीमारी में जो है वह क्या होता है ठीक है किड़नी फेलियर का मतलब क्या है किड़नी फेलियर का मतलब है कि कम्प्लीटली जो है वो गार कर देता है एक डिटनी के अफ़ाल काम करना फंक्टिन उत्राइप नकाम काम करते हैं बेता हिन ऐन कैकार कर देते हैं скॉश्ची किड्राकार की आ थाहिका है? और बाज काज वह वो गढोगावण थाहिका है और बाज वह कीड़नी को hoo प्रॉबाद जो भागार ब्लॉड की अलामात है उसमें क्या है? अ बलड में यूरिया और दूसरे वेस्ट मैटीरियल उसके मिटारों में बहूर्ट जाथा हो जहता है, जिसके नतीजा में जो है वो वोमिटिंग और वेट अनुछ बज़न में कमी आ जाती है और उरेन का बार-बार और यूरन मेंArt जब दूर यूरेन घयेगा तो इसमें ब लुड की मुजोदूगी χो सकती है ठीक है जिसनल मेंV इसम प्लर्ण और बहूत स्वेलिंग् зм's मुष्म को सकती है ठीक हो गया शॉड्ड अब्लर हो सकती है कि सांस इन दिया क्यों जो है वो यूज हो रहें एक डालेसिज ठीक है डालेसिज एक और नमबर टू जो है वो किड्नी ट्रांस्प्लांट किड्नी ट्रांस्प्लांट चीक हो गया एक डालेसिज और दूसरा किड्नी ट्रांस्प्लांट पहले हम डालेसिज पढ़ते हैं डालेसिज बेसिकली क्या है डियालसीज, बैसिकली क्या है कि इस अमक इस क्लियनिंग ऑफ बलर kurz को साफ करना by artificial mean दीक है, ये मस्तनुई त्रीके से एक NOR को साफ करना इबलर जाना वह क्याँ अमका क्या गहलता है । ड्यालसीज क्या क्या अम गहलता है ढालसीज तीक ہے तिन हफिक के इस त्रिका मैं जो है वह माण कर दिया जाता ह। वह फोटिशंनल घविटी में करदिया जाता है इस जांड जाइद इस अचुन नुकाफर cią से ग्ता में होती है ठीक है पेरिटोनियíb लगे हो जिसमें बलांड वैसल होती है ण-स तरह हूं कि इस तरह होती है और इस तरह हैं इसके इंदर जैना होती है जो नहां बलाड वैसल सी जो हो थियें पडरे जिक हो गया व्रच परिटोनिय commandments कि यवटी में डियलसिस्ट को को रखते हैं तो इसके बाइड थे ऊपेल जात Eden और इसके बार डियलसी दो को आउट कर दिया जाता ह। š Hij असानी से किया जा सकता है लेकिन लेकिन इसरे डेली बसीज पर ना बढता है ठिक है गर में भी किया basis बे वह करना पड़ता है ठीक हो गया अब हम दूसरी दूसरी इस की आते हैं जिसे बोलते हैं यह थो हो गया परिटान्टरोनिल डैलेसिस और अब हम हम हेमोडायसिस के तरह आते हैं हेमोडायसिस बेसिकली जो पेशंट होता है, पेशेंट का ब्लड जो है वो एक अपरेटर से गुजारा जाता है ठीक है जिसे डायलाइजर बोलते हैं जिसे क्या बोलते हैं डायलाइजर बोलते हैं ठीक है पेशेंट का ब्लड जो है वो एक अपरेटर से गुजारा जाता है जिसे डायलाइजर बोलते हैं और डायलाइज सोते हैं वह बड़ से निकल कर जो हे वह ड्लेस में और जो गली बड़ यह हो चुका हुआ चूँग क्लीन बड़ जोता है वह क्या किया जाते? दुबारें बॉटी में उसको एंटर किया वो जो जो एक परेटर पूरा एक प्रेटर सचाहिए होता है जिसे पेशिट का ब्लड़ साफ किया जाता है ठीक और यह home मैं नहीं प्रोसेस हो सकता है इसके लिए जो है वाझा से सेंटर में ही जाना पड़ता है और वहां से यह process करवाया जा सकता है इसे बोलते हैं hemodalysis अब हम दूसरी तरफ आते हैं kidney transplant जो है वो क्या है dialysis अच्छा है यह तो हमें पता चल गया कि dialysis के process को जो है वो चन दिनों बाद ही repeat करना पड़ता है थिक है with a passage of time इसको जो है repeat करना पड़ता है और यह process जो है तने होगे कीड्नी होता है उसका जो है वह खतरा होता है कि वह वेस्ट हो जाए ठीक है तो एक उसके रीवाड के लिए किड्नी transplant किडिनी को यह क्या है के रिपलेस कर दिया जाता है डेमज खिड्नी जो है में जो यह रिपलेस करने वाला हो पेशेंट का जो है ट्रांस्प्राइ्य वह ऑपस में टेस्टेस्ट किया जाता है जो पूरा प्लंकृ सिस्ट्व थूर लींआ रेहीं है ने देना एक डॉनर देना है यह फिर अपने Цतिकoter है उसका पूरा जहते प्लंकृ यह सिस्ट्रम ना करने बैखे ल्याय ने रामतर है प्रवर्च प्राइज च्छ अवर्ट आज़के जुए जो डुनेट किया गे विट्नी की जो एंड तक्रीबं दस से पंदरा साल हो सकती एंट कितनी हो सकती है दस से पंदरा साल जब एक transplant जो है वो ना काम हो जाए proper ना हो तो मरीज को जो है patient को जो है वो new kidney भी transplant किया जा सकता है ठीक है ऐसी सूरत में जो है वो मरीज का इलाज जो है वो किसे किया जाता है dialysis के जरीए किया जाता है जब तक kidney transplant काम ना हो तब तक जो है वो patient का इलाज जो है वो dialysis के जरीए क किया जाता है ठीक है और ट्रांस्प्लांट के बाद जो है प्रॉब्लम्स टिशू की टिशू रिजेक्शन की प्रॉब्लम आ सकती है इन्फेक्शन की प्रॉब्लम आ सकती है या बोडी में जो है जो सार्ड्स हैं इंबैलेंस इन बोडी सार्ड्स ठीक है इंबैलेंस हो सकता ह साल्डskα, जिसके result में क्या होता है जो के lead करता है किसी इसको lead करता है हडियों के mascile को, नहैं albo bone problems हो सकता है जिससे एक और बीमारी हो सकती है जिसे ul 한데 बोलते हैं तिक है अगर transplant सही हो जाए transplant के बाद भी the problems हो सकती है जैसे कर टिश्यृ reconstruction हो सकती है infections हो सकते हैं और body में जो है वो salts क्या imbalance हो सकता है ठीक है और salt का imbalance हो सकता है फिर वो क्या कौन सी leading होती है कौन सी which can lead to bone problem जो के क्या जिसके इंतिजा में हडियों के मसाइल हो सकते हैं और ulcer बीमारी जो है वो भी हो सकती है ठीक है यह सारी जो है यह आज हमने जो discuss की है हो है disorders of kidney ठीक है kidney के जो disorders है kidney की जो भीमारिया है नेक्स हम इंशाला तरह नेक्स चैप्टर स्टार्ट करेंगे चैप्टर नमबर 12 coordination and control ठीक है अगर आपको हमारी वीडियो इंफर्मेटिव लगी हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब जूरूर करें शुक्रिया